नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। मैं आलोक शुक्ला एक बार पुनः आप सभी का स्वागत करता हूं और एक बहुत बेहतरीन वीडियो आप सभी के लेके आया हूं जिसकी सबसे ज्यादा डिमांड थी जब से NVS lab attendant के फॉर्म निकले हैं, जब से वैकेंसी चालू हुई है। लगातार आप क्वेश्चन कर रहे हो, लगातार आप मैसेज कर रहे हो, लगातार आप कॉल कर रहे हो कि सर क्या Strategy होनी चाहिए, इस बार कैसे तैयारी करें। आपने इससे पहले हजारों सिलेक्शन करवाए हैं, तो क्या इस बार बेहतरीन तरीके से टीम Pariksha Plus फिर से एनवीएस के लैब अटेंडेंट का बैच चला रही है, एक बहुत बेहतरीन तैयारी करवा रही है, तो उसका आंसर है हाँ। हालांकि इस सेशन में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं कि NVS lab attendant की तैयारी आपको कैसे करनी है, क्या आपका उसके लिए कोचिंग की आवश्यकता है या सेल्फ स्टडी से कर सकते हैं, किताबें कौन सी होनी चाहिए, Pdf notes क्या होनी चाहिए, टेस्ट किस प्रकार से होने चाहिए, या मैं बोलूं कि पेपर का लेवल कैसा रहेगा, सिलेबस में कोई बदलाव है या सिलेबस सेम रहेगा, या किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी हाल में ऐसे पेपर 2022 में एनवीएस का हुआ था, सिमिलरली ईएमआरएस का 2023 में पेपर हुआ तो कुछ उससे मिलता जुलता हुआ पेपर आएगा। ऐसे तमाम क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहे हैं, तो बिल्कुल सही जगह पे आप हो और एक बहुत बेहतरीन एक ऐसी रणनीति जो हजारों का सिलेक्शन करवाई है, उस उस रणनीति के साथ एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने हाजिर हूं। एक बार पुनः आप सभी का स्वागत करता हूं। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। और आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभी ये तो Pariksha Plus के द्वारा एनवीएस का जो बैच है इसके बारे में बाद में बताऊंगा, ये किताबें इसमें मिल रही है ये भी बाद में बताऊंगा। सबसे पहले आते हैं मुद्दे पे कि जब आप लोग अपनी तैयारी स्टार्ट करते हो तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में क्या आता है। सबसे पहला क्वेश्चन दिमाग में आता है कि आखिर इस एग्जाम में हमें पढ़ना क्या है, पूछा क्या जाएगा। और उसके बाद जब आप ये जान लेते हो कि एग्जाम में पूछा क्या जाएगा, पढ़ना क्या है, तो आपके दिमाग में आता है कि एग्जाम पैटर्न क्या है, एग्जाम पैटर्न में मतलब कितने कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे आप देखो रीजनिंग के 15, जनरल अवेयरनेस के 15, हिंदी और इंग्लिश के 15 15, यहाँ पे 30 30 तो लिखा है लेकिन आप इसे 15 15 ही बोलो, ये 30 ओवरऑल लिखा हुआ है, 15 15। और सबसे बड़ी बात है कि साइंस के 60 क्वेश्चन होंगे जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायो होगा। और अब क्वेश्चन आता है कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायो किस लेवल का होगा, जो आपके टेंथ लेवल का होगा। लेकिन उससे पहले दिमाग में आता है कि हम ये पढ़ तो लेंगे, चलो हमें अगर किताब मिल गई तो हम इसे बहुत अच्छी तरीके से तैयार कर लेंगे, लेकिन एक बहुत बड़ा जो दिमाग में आता है क्वेश्चन आपके वो ये रहता है आखिर हमें नंबर कितना लाना है, कट ऑफ कितना जा सकता है, एक सेफ स्कोर क्या होगा, ये सारी चीजें आपके दिमाग में आती हैं। तो इसके लिए हमें एक डीप एनालिसिस करना पड़ता है। जैसे अगर मैं बात करूं तो ये एनवीएस के 2022 का जब पेपर हुआ था लैब अटेंडेंट का, उस समय जो कट ऑफ गया था जनरल का लगभग 70 नंबर गया था, उनहत्तर दशमलव छह नौ, ओबीसी का उनहत्तर दशमलव छह नौ सेम था, एससी का अठहत्तर, इनसे ज्यादा था क्योंकि सीटें कम थी, और एसटी का छिहत्तर दशमलव सात छह था। ये आपका क्या था, ये आपका कट ऑफ था। थोड़ा सा उटपटांग सा कट ऑफ था क्योंकि जनरल का कम था और अगर देखा जाए तो एससी एसटी का ज्यादा था, कारण था कि वैकेंसीज कम थी। दूसरी बात एनवीएस में क्या होता है कि यहाँ पे नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स ज्यादा होते हैं, इसके कारण भी बढ़ा था। हालांकि इससे मिलता जुलता है कि एग्जाम में की बात करूं ईएमआरएस, ईएमआरएस की बात करूं, ईएमआरएस 2023 में इससे कहीं ज्यादा वैकेंसीज के साथ आया था और उसमें 120 में अगर देखा जाए तो बच्चे पंचानवे छियानवे वाले जो नंबर हैं ये लगभग पंचानवे छियानवे के बीच में कट ऑफ गया था लैब अटेंडेंट की बात किया जाए किसमें, जनरल में। तो कहां 70 से लेके पंचानवे पच्चीस नंबर का देखा जाए तो वहां पे सीधा छलांग लगाया हुआ है। कौन लगाया हुआ है, ये आपका जो कट ऑफ है ईएमआरएस का, इसके हिसाब से देखा जाए, क्योंकि 120 क्वेश्चन ही आपका ईएमआरएस में भी पूछा जाएगा, पूछा गया है, और 120 ही क्वेश्चन आपका एनवीएस में भी पूछा जाएगा। मतलब दोनों का सिलेबस सेम है, दोनों का एग्जाम पैटर्न सेम है, दोनों की सारी कहानी सेम है, बच्चे भी वही होते हैं, एप्लीकेंट भी वही होते हैं। मतलब कि इस बार का कट ऑफ कहां जाने वाला है ये डिपेंड करता है इस बार के नंबर ऑफ एप्लीकेंट पे और पेपर किस प्रकार से दिया जाएगा। लेकिन पेपर दिया तो जाएगा, पेपर आपसे पूछा जाएगा, क्वेश्चन का लेवल क्या होगा वो सब कुछ डिपेंड करेगा आपके इस सिलेबस पे। और यहां पे सबसे ज्यादा जो चांसेस होते हैं वो होता है कि आपका ये साइंस वाला पार्ट, क्योंकि अगर आपने इस पार्ट में अच्छा कर लिया तो यकीन मानो कि समझो कि लैब अटेंडेंट की वैकेंसी आपकी है और आप इसमें से एक पद अपने नाम कर लिए। इस बार एनवीएस में टोटल एक सौ इकसठ पद हैं, हेडक्वार्टर और एनवीएस एनवीएस कैडर दोनों को मिला के अगर देखा जाए जेएनवी कैडर का, तो दोनों मिला के एक सौ इकसठ पद हैं। हालांकि पद बहुत ज्यादा तो मैं नहीं बोलूंगा कि बहुत ज्यादा पद है, लेकिन जिस प्रकार से कॉम्पिटिशन देखा जाए उस प्रकार से इतना कम भी पद नहीं है। बट अगर आप तैयारी करते हो और सही Strategy के साथ, रणनीति के साथ तैयारी करते हो तो ये काफी आसान भी हो जाता है। अब आप समझो कि अगर 120 में से ईएमआरएस में मैं बात कर रहा हूं कि 95 के आसपास आपका कट ऑफ गया था, अगर मैं कह रहा हूं 100 नंबर कट ऑफ जाता है तो 120 में से मैं 100 एक बहुत बड़ा चांस, बहुत बड़ा टारगेट है, ये 80 से 85% के बीच में है और किसी भी एग्जाम में 80 से 85% लाना एक चैलेंज होता है। बट आपके पास सबसे अच्छी बात यह है कि आपका जो 60 क्वेश्चन है वो साइंस ही पूछता है, और साइंस में क्या पूछता है उन बच्चों के नंबर बिल्कुल उठ जाते हैं जिनको पता होता है कि पढ़ना क्या है, और वो बच्चे जो भटकते रहते हैं, जिनको सिलेबस ही नहीं पता है, जिनको पैटर्न ही नहीं पता है, वो पढ़ते तो कुछ और हैं और एग्जाम में पूछा कुछ और जाता है, जिसकी वजह से बीस तीस नंबर सीधा नीचे आ जाता है। तो एक बात मैं आपको बहुत क्लियर तरीके से बताने वाला हूं कि ये जो आपके एग्जाम में पूछा जाने वाला है, सबसे पहले तो आप साइंस का पार्ट देख लो। साइंस में knowledge of lab work, lab equipment, knowledge of experiment of chemicals, safety protocol of lab, scientific name of chemicals and equipment, knowledge of different method commonly used in labs, techniques and physics, chemistry and life science biology. और ये कब से टेंथ लेवल की पूछा जाता है। मतलब आपसे जो पूछा जाएगा, अगर इन सारे टॉपिक को देखो तो लैब से संबंधित चीजें पूछी जा रही हैं, उनके सेफ्टी प्रोटोकॉल्स के बारे में पूछे जा रहे हैं, जो केमिकल्स हैं उनके बारे में पूछे जा रहे हैं, उनके कॉमन नेम और साइंटिफिक नेम के बारे में पूछे जा रहे हैं, जो उनके प्रोडक्ट बाय प्रोडक्ट हैं उनके बारे में पूछे जा रहे हैं। और ये अल्टीमेटली बात करी जा रही है। अगर ये सारी चीजें आपको पढ़नी है तो सबसे बेटर जो आपको पढ़ना है वो है लैब मैनुअल। अब आप बोलोगे लैब मैनुअल क्या होता है? आपने क्लास नाइन्थ में, क्लास टेंथ में, क्लास एट में, क्लास इलेवन में, क्लास ट्वेल्व में प्रैक्टिकल किया होगा। प्रैक्टिकल में एक एक क्या होती है, एक बुक होती है जिसे प्रैक्टिकल बुक बोला जाता है। उसमें पूरे की पहले थ्योरी लिखी रहती है, फिर प्रोसीजर, एम, ऑब्जेक्टिव क्या है इस प्रैक्टिकल का, इसका प्रोसीजर क्या है, इसकी थियरी क्या है, इसके ऑब्जर्वेशन क्या है, ऐसे करके आप क्या करते हो, एक जब प्रैक्टिकल करते हो तो बुक भरते हो। ये वही चीज आपसे पूछा जाना है और यही आपका EMRS में भी पूछा गया था, यही आपका पिछले एनवीएस में पूछा गया था, यही फिर से आपका एनवीएस में पूछा जाएगा और अभी आगामी परीक्षा एनवीएस का लैब अटेंडेंट आने वाला है उसमें भी फिर से यही पूछा जाएगा। तो जिस बच्चे को यह पता होता है उसका स्कोर तुरंत बूस्ट करता है। मतलब मैं ये बोलूं कि 60 में से 60, अगर साइंस की केवल बात करूं तो 60 में 60 लाना चैलेंज होता है, बट अगर आपके पास सही रिसोर्सेज से सही मार्गदर्शन आपको मिला है तो 60 में 55 आप आराम से स्कोर कर सकते हो। ये एक ऐसा पार्ट है क्योंकि आपको यहाँ पे 9th 10th 11th 12th की साइंस नहीं पढ़नी है, आप थ्योरी पढ़ते रहते हो, पूछता है लैब मैनुअल। अगर आप केवल इनके knowledge of lab work, lab equipment, chemicals, common name और उनके साइंटिफिक नेम के बारे में बात करिया जाए तो केवल इनसे कम से कम 35, 30 से 35 क्वेश्चन केवल इन टॉपिक से होते हैं, जिनके लिए मात्र मुश्किल से 20 से 25 पेज का अगर आप, मैं जो Pdf आपको प्रोवाइड करूंगा वो पढ़ लोगे तो वो स्कोर आपका यहां से कवर हो जाएगा। बाकी जो 20 से 25 नंबर होते हैं वो आपके थोड़े बहुत थ्योरी पार्ट से होते हैं, बट वो थ्योरी आपका ऐसा नहीं कि 9 10th और 11 12 की आप किताब पढ़ के थ्योरी करो, वो थ्योरी आपके इसी एक्सपेरिमेंट से संबंधित थ्योरी होती है। तो ज्यादा बेटर है कि आप इससे कंसंट्रेटेड रहो। मैं कह रहा हूं कि 55 में आपको टारगेट दे रहा हूं, आप 50 ला पाओगे। और बाकी आप हिंदी जैसे स्कोरिंग पार्ट है, जैसे आपका रीजनिंग क्या है, रीजनिंग आपका स्कोरिंग पार्ट है, तो 15 15 30 नंबर, इस 30 में से आप 28 प्लस करने का एकदम प्रयास करोगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। उसके बाद आपका जनरल अवेयरनेस, ये पार्ट ऐसा है जहां पे आप पढ़ते बहुत हो लेकिन पूछता कुछ और है, और उसके बाद बात किया जाए तो आप 100% इसमें स्कोर भी नहीं कर पाते हो, क्योंकि ये एक ऐसा पार्ट है जहां पे 10 क्वेश्चन 15 क्वेश्चन पूछा तो जाएगा, लेकिन कोई बच्चा बिल्कुल ना पढ़ के जाए वो 3-4 नंबर करके आएगा, और कोई बच्चा बहुत पढ़े वो 11 से 12 नंबर पाएगा, वो फुल में फुल तब भी नहीं पाएगा। मतलब ना पढ़ने और पढ़ने वाले में अंतर कितने का आ रहा है, केवल 7-8 नंबर का आ रहा है। इसलिए एक रणनीति ऐसी बनाइए जहां पे जनरल अवेयरनेस को कम समय में पढ़ के ज्यादा से ज्यादा स्कोर करना है। और टीम Pariksha Plus आपके जो कोर्स कंडक्ट कराती है, जो कोर्स करवाती है, जो टीचिंग स्टाइल है, जो आपके कंटेंट है, वो इसी प्रकार है कि आपका जो ये गैप है ना पढ़ने वाले से बिल्कुल पढ़ने वाले से बिल्कुल टॉपर वाले बच्चे का, ये कम समय में, कम नोट्स में और कम मेहनत में आप यहां तक पहुंच जाओ, ताकि आप अपना अतिरिक्त समय साइंस में, रीजनिंग में, इंग्लिश में और किसमें दे पाओ, आप अपने हिंदी में दे पाओ। इंग्लिश की बात किया जाए तो इंग्लिश एक जनरल से इंग्लिश पूछती है और यहाँ पे भी 15 में से 12 प्लस स्कोर करना काफी आसान होता है, लेकिन तब जब आप सही तरीके से पढ़ो। ऐसे बोल दो कि सर इंग्लिश में 12 नंबर ले ही है तो इतना आसान नहीं है। अगर आप ऐसे पढ़ते रहो ऐरे गहरे की तरह और आपको यह ना पता हो कि एग्जैक्टली क्या पढ़ना है। देखो बेटा, आप अकेले तैयारी नहीं करते हो, आपके साथ तैयारी करने वाले लाखों बच्चे होते हैं और लाखों में सिलेक्शन कितने का होगा, केवल 161 का होगा। उन्हीं 161 का सिलेक्शन होगा, या तो वो बहुत ज्यादा मेहनती होंगे, बहुत ज्यादा पढ़े होंगे, लगातार तीन चार साल से तैयारी कर रहे होंगे, उनके और भी बहुत सारे एग्जाम निकले होंगे, तब जाके वो यहाँ पे क्या है ना निकाल पा रहे हैं। या ऐसा बच्चा होता है जिसको सही रणनीति पता होती है, सही रिसोर्सेस होते हैं, सही कंटेंट उसके पास होती है, सही किताबें होती हैं और उसको पढ़ के कम मेहनत में सिलेक्शन लेता है। बाकी पढ़ने वालों की भीड़ तो लाखों की संख्या में, सब तो नहीं सेलेक्ट हो जाएंगे, एक परसेंट भी बच्चा सेलेक्ट नहीं होता अगर हंड्रेड परसेंट में देखा जाए। उस एक परसेंट में अगर आपको जगह बनानी है तो आपके पास रणनीति अच्छी होनी चाहिए। और इसीलिए मैं ये सेशन लेके आया हूं कि आपको ये सारी चीजें आइडिया लग पाए कि किस प्रकार से पढ़ना है, किस प्रकार से तैयारी करनी है। अब आते हैं बात कि एक सौ इकसठ वैकेंसी है तो एक सौ इकसठ वैकेंसी में हम किस तरीके से तैयारी करें। तैयारी हम करें तो क्या अग, हाँ, अगर हम तैयारी करें तो जैसे मैं पहले ही क्वेश्चन पे आऊं कि आपका पहला क्वेश्चन था कि क्या हम लोग यहाँ पे कोचिंग करें, कोचिंग करना जरूरी है या सेल्फ स्टडी से काम बन जाएगा। तो एक चीज आप दिमाग में रखिएगा बेटा कि कोचिंग करना, देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि कोचिंग करना जरूरी ही है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि भाई कम एफर्ट में, और आपको आज कोचिंग का मतलब क्या होता है, कोचिंग आपकी जगह पढ़ने नहीं आती। कोचिंग मतलब ये होता है कि आपको सही दिशा दिखा पाए, आपको सही मार्गदर्शन दे पाए, आपको वो रिसोर्सेस अवेलेबल करा पाए, कंटेंट अवेलेबल करा पाए कि आप उसे पढ़ के और अपनी जो खुद से मेहनत है, क्योंकि आप अगर मेहनत करोगे तो आप क्या करोगे, पहले रिसर्च करोगे, सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है, ये कंटेंट कहाँ मिलेगा, ये कहाँ मिलेगा, और आपको एक जगह कलेक्टेड नहीं मिलता। उसके चक्कर में आपका साठ से सत्तर परसेंट जो समय होता है तैयारी का वो केवल सर्च करने में जाता है। जब आप किसी कोचिंग से जुड़ जाते हो तो वो साठ सत्तर परसेंट अपना समय बचा के आप अपनी तैयारी में जोड़ते हो, जो आप और उन बच्चों से क्या होते हो, आगे हो जाते हो। बट मैं अपनी बात को डिनाई करते हुए ये भी नहीं कह रहा हूं कि कोई सेल्फ स्टडी करने वाला बच्चा सिलेक्शन नहीं लेता है। फिर से बहुत ब्रिलियंट बच्चा है, बहुत पहले से तैयारी कर रहा है, उससे पहले भी दो तीन एग्जाम निकाल चुका है, जैसे भी दो हज़ार बाईस में लैब अटेंडेंट दिया, ये हमारे लैब अटेंडेंट दिया, फिर से एनवीएस का लैब अटेंडेंट दो हज़ार चौबीस का आ गया। अब उसके पास तीन साल का अनुभव है तो उसे कोचिंग करने की आवश्यकता नहीं है, वो सेल्फ स्टडी कर सकता है। लेकिन अगर आप फ्रेशर हो तो आप फिर मैं ये बोलूंगा कि आप जुड़ जाओ, आप मुझसे जुड़ जाओ या जो भी आपको पसंद आए, जो भी आपको अच्छा लगे आप उससे जुड़ जाओ, ताकि आपका वो समय बचे। दूसरी चीज सेल्फ स्टडी के बारे में जिक्र कर दिया, बुक्स और Pdf. बुक्स और Pdf में सबसे ज्यादा आपके बारे में आपको यहाँ पे फोकस करूंगा। एक चीज समझिएगा, आप दूध पीते बच्चे नहीं हो और आप ऐसा नहीं हो कि कोई भी आपको बहला देगा, ये बात दिमाग में रखिएगा। दूसरी बात यह है कि आजकल आप मार्केट में देखते होगे कि बुक स्टोर पे देखते होगे बहुत सारी किताबें आती हैं। आप अभी गूगल पे कर दो कि NVS lab attendant book, तमाम पब्लिशर की किताब आ जाएगी और उसमें लिखा कुछ है, पढ़ा कुछ है, उसमें कंटेंट पता नहीं कहां से उठा के दे दिया है, कौन से एग्जाम का कंटेंट यहाँ पे उठा के चेप दिया है। उन्हें केवल प्रिंट करवा के बीस तीस चालीस रुपए हर किताब के पीछे अपना पैसा बनाना होता है, वो आपके जीवन से मतलब नहीं रखते हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब भी आप किताबों का चुनाव करो, जब भी आप Pdf का चुनाव करो, तो आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि क्या जो आप कंटेंट आप ले रहे हो ये कंसाइज है, ये रिलेवेंट है, ये आपके टॉपिक से संबंधित है, ये आपके एग्जाम से संबंधित है, क्या जो किताब ले रहे हो इस किताब से पढ़ कोई पढ़ के बच्चा चयन हुआ है, क्या इसके रिव्यूज अच्छे हैं। आप इन चीज को दिमाग में रखना, वरना केवल मैं भी चाहूं तो अपनी बुक पब्लिश कराने के लिए कोई भी साइंस का कंटेंट ऐसे पुराना जो हमारा कंटेंट है ऊपर लगाऊं लैब अटेंडेंट और मैं पब्लिश करवा दूं और बहुत सारे बच्चे खरीदते रहेंगे क्योंकि उन्हें कंटेंट जल्दी मिलता नहीं। सिमिलरली मैंने पिछली हमारे में कहा था, मैंने किताब नहीं निकाली जब तक मैं पूरा कंटेंट अपडेटेड बच्चों को ई बुक के फॉर्म में, Pdf के फॉर्म में नहीं दे दिया, तब तक मैं आपकी किताब भी मार्केट में नहीं निकाला कि कहीं ऐसा ना हो कि बच्चे को गलत इंफॉर्मेशन मिल जाए, गलत कंटेंट मिल जाए और उसका नुकसान हो जाए। तो इस तरीके से टीम Pariksha Plus सोचती है कि आपको कंटेंट अगर चाहिए, Pdf अगर आपको चाहिए, तो आपके पास नोट्स जो होने चाहिए वो बिल्कुल कंसाइज रिलेवेंट होने चाहिए, वो आपके सब्जेक्ट से, आपके सिलेबस से, आपके एग्जाम से संबंधित होने चाहिए। इस बात को आप दिमाग में रखिएगा। और इसी कारण से टीम Pariksha Plus से जो तमाम किताबें निकालती हैं, आप इसे देखोगे, इसके कंटेंट देखोगे, चाहे जनरल हिंदी, लैब अटेंडेंट, नवोदय विद्यालय समिति का पूरा, ये general English, reasoning ability, general awareness, science, और साइंस में हम थियरी पार्ट आपको अलग देंगे। थियरी के साथ साथ हम पूरा लैब मैनुअल, और ये जो लैब मैनुअल है ये पूरा एनसीईआरटी आधारित है, ये पूरा एनसीईआरटी आधारित, एनसीईआरटी के जो लैब मैनुअल होते हैं उनकी थियरी को अलग निकाल के, उनके एमसीक्यूज को अलग निकाल के, उनके जो ऑब्जर्वेशन है उनके रिजल्ट को अलग निकाल के, और बहुत ही फिल्टर्ड फॉर्म में ये आपको सारी चीजें इस किताब में मिलेगी। इस साइंस के आपके एक तो लैब मैनुअल का पार्ट आएगा, मतलब आ, आ, चार पार्ट टोटल होंगे, एक फिजिक्स का लैब मैनुअल, एक केमिस्ट्री का लैब मैनुअल, एक आपका बायो का लैब मैनुअल, और एक आपकी समग्र थियरी होगी जो नाइन्थ और टेंथ के एनसीईआरटी पे बेस होगी, जिससे ये होगा कि ये आपको बाद में पढ़ना है, पहले ये पढ़ना है, ताकि कोई भी क्वेश्चन साठ में मैं पचपन बोल रहा हूं तो साठ में पचपन आपको स्कोर करना है। बाकी आपका जो हिंदी है, जनरल इंग्लिश है, रीजनिंग एबिलिटी है, और आ, मैं जनरल अवेयरनेस की बात करूं तो ये सारे कंटेंट इतने कंसाइज रखे गए हैं, इतने बेहतरीन रखे गए हैं कि कम से कम में, मतलब हर पेज, हर नोट्स आप देखोगे तो साठ सत्तर पेज का है, ऐसे ये भी देखोगे तो ये आपका सौ डेढ़ सौ पेज का है। अगर जनरल इंग्लिश देखोगे तो ये भी सौ डेढ़ सौ, इसमें अलग से वोकैब बुक आपको अलग दी जाएगी, क्योंकि ईएमआरएस की बात करें या एनवीएस की बात करें वोकैब पे ज्यादा फोकस रहता है। और सिमिलरली हिंदी की बात करें तो ये भी सौ एक सौ दस की पेज रहेगी। मतलब अगर आप पूरा कंटेंट मिला लोगे तो छह सौ सात सौ पेज में आपका पूरा कंटेंट, पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा और बहुत बेहतरीन तरीके से आपकी तैयारी हो जाएगी। ये हालांकि मैं फिर भी बोलूंगा, मैं अभी फिर से ई बुक की तरीके से दूंगा, ये Pdf notes में आपको किसमें कोर्स में मिलेगा, किस कोर्स में मिलेगा, वो आपको NVS lab attendant का जो बैच है, ये आपका छह सौ निन्यानवे का बैच है। बिल्कुल इसमें नया बैच जिसमें live classes, recorded classes, study material और इसकी वैलिडेटेड एग्जाम तक दिया जाएगा। अब आप बोलते हो कि सर इसका टाइम टेबल और इसमें टीम क्या रहेगी, पढ़ाएगा कौन? तो जो बच्चे जो बच्चे पहले से पढ़े उनको बताने की तो आवश्यकता नहीं होती, लेकिन मैं आपको पुनः बता दूं कि आपके इस पूरे में लैब मैनुअल एनसीईआरटी, मैं खुद बीटेक हूं और इलेक्ट्रिकल से मेरा बीटेक हूं, मैं एआई ट्रिपल ई से पढ़ा हुआ हूं, तो ये आपको पता होना चाहिए एनआईटी से, तो इतनी बेहतरीन, और जो पुराने बच्चे उनको ये बात बताने की जरूरत नहीं होती है कि आपका पूरा लैब मैनुअल वाला पार्ट तो मैं ही कवर कराऊंगा, पूरा क्वेश्चन थियरी सब कुछ। और साइंस का जो एमएससी फिजिक्स है नवीन सर, ये पूरा साइंस पार्ट आपको पढ़ाएंगे, ये बीएससी प्लस एमएससी फिजिक्स में बहुत बेहतरीन तरीके से आपको पूरा साइंस कवर कराएंगे। रीजनिंग प्लस आईसीटी आपका कौन कवर कराएगा, ये आशीष सर कवर कराएंगे। General awareness Raman sir cover कराएंगे, इंग्लिश आपके सर्विस सर कवर कराएंगे और अरुण सर आपके हिंदी कवर कराएंगे, जो ऑलरेडी इतने ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं। हर व्यक्ति इसमें Sarvesh sir ex जो ACIO, IB ACIO होते हैं उनमें ये जॉब करके आए हुए हैं। तो बहुत बेहतरीन आपको टीम यहाँ पे मिलने वाली है, बहुत जबरदस्त टीम मिलने वाली है, अनुभव के साथ साथ बहुत सारी सफलताओं के साथ साथ ये टीम आपको मिलने वाली है। और उसका टाइम टेबल ये है, जो एक बजे साइंस की क्लास, दो बजे ज्योग्राफी जनरल अवेयरनेस वाली क्लास, तीन बजे तीन दिन इंग्लिश, चार बजे रीजनिंग चल रही है, पांच बजे शुरुआत की तीन दिन हिंदी चल रही है, और वोकैब डेली बेसिस पे साढ़े नौ बजे आपका कहाँ पे चल रहा है, यूट्यूब पे चल रहा है। साथ में हम करंट और स्टैटिक और स्पेशल क्लास आपका संडे संडे साथ में कवर करते हुए चलते हैं। तो ये आपका टाइम टेबल रहेगा, ये सफलता का टाइम टेबल है। तो अभी भी लिमिटेड ऑफर है, इससे आप जुड़ सकते हो। बाकी एक चीज समझिएगा कि आ, कोई भी चीज ऐसा नहीं है कि अगर आप मुझसे आप पूछो कि सर क्या मैं इतना केवल आ, मैं अगर कोर्स से जुड़ जाऊं तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, मैं बोलूंगा नहीं, केवल कोर्स से जुड़ने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा। हाँ, एक बात अगर है कि अगर आप मुझसे वादा करो कि जितना हम आपको पढ़ा दे रहे हैं, जितना हम आपको कंटेंट प्रोवाइड कर दे रहे हैं, जो भी चीजें हम आपको दे दे रहे हैं, वो सारी चीज आप फॉलो कर लोगे, सारी चीज कवर कर लोगे, मल्टीपल टाइम कर लोगे, तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा। आप ये बोलते हो कि सर क्या आप एग्जाम में फंसा दोगे, मैं ये नहीं बोलता हूं कि भाई मैं एग्जाम में फंसा दूंगा, एग्जैक्टली सब कुछ मेरे से ही आ जाएगा, लेकिन इतना मैं जरूर कहता हूं कि अगर हमारे कंटेंट आप पढ़ लोगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको सारा पढ़ा हुआ चीज वहां पे मिलेगा, मिलता हुआ दिखाई देगा। मैं ये नहीं कहता हूं कि मैं क्वेश्चन वहां पे बना दूंगा, बट मैं कॉन्सेप्ट कोई भी ऐसा नहीं बचाएगा जो आप पढ़े ना हो और उसके बिहाफ पे आप क्वेश्चन लगा ना पाओ। ऐसा हमने पहले भी किया है, ईएमआरएस में भी किया है, एनवीएस में भी किया है, और एक बार पुनः ईश्वर ने मौका दिया है आप लोग की सेवा करने के लिए। तो टीम Pariksha Plus पूरे दमखम के साथ आपके लिए NVS lab attendant, NVS से ईएमआरएस के तमाम कोर्स सब कुछ लेके आपके लिए आई है। तो उम्मीद है एक बार फिर आपका भरोसा इस बैच के साथ होगा, इस टीम के साथ होगा और बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोग इसमें जुड़ेंगे। इसमें जुड़ने के लिए आपको करना क्या है, Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर पे जाके। जो आपको ये पूरा दिख रहा है पेड कोर्स सबसे पहले बैनर पे दिख जाएगा, या पेड कोर्स में जाएंगे और आपको सबसे ऊपर NVS Lab Attendant दिखेगा। यहाँ पे बाई नाउ की बटन आएगी, उस पर क्लिक करेंगे। बाई नाउ की बटन क्लिक करने के बाद जैसे बाई करते हैं तो आपका कुछ ऐसा अपीयरेंस खुल के आता है। फिर आप उसमें जाएंगे, जैसे ऐसा कुछ खुल के आएगा, लाइव टेस्ट, रिकॉर्डेड, टेलीग्राम, ये सब कुछ। लाइव में जो क्लासेस लाइव होती हैं वो दिखेगी, टेस्ट में जो आपके टेस्ट कंडक्ट कराएंगे वो होगा, रिकॉर्डेड में पहले जो क्लासेस लाइव होती हैं उन्हीं की जो रिकॉर्डेड होती हैं वो आ जाती हैं। किसी एक पे क्लिक करोगे, जैसे आप Pdf notes पे क्लिक करोगे तो Pdf notes पे सारे के Pdf नोट्स आ जाएंगे, हिंदी का नोट्स, हिस्ट्री का नोट्स, रीजनिंग का नोट्स, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इंग्लिश। ऐसे ही अगर आप किसी एक पे क्लिक करते हो, जैसे ज्योग्राफी पे किए तो ज्योग्राफी पे व्यू Pdf आएगा, इस पे क्लिक करते हो तो ऐसा Pdf ओपन होकर आएगा। ये प्रिंट वाले ऑप्शन से इस पे क्लिक करके आप क्या कर सकते हो, इसको जब प्रिंट करते हो तो आपके फोन मेमोरी में सेव हो जाता है, वहां से आप व्हाट्सएप पे सेंड करके और आप क्या कर सकते हो, इसका प्रिंट निकलवा सकते हो, जो कि आप आप हार्ड कॉपी में प्राप्त करके पढ़ सकते हो। तो इस बैच से जुड़ने के लिए, आप टीम Pariksha Plus से जुड़ने के लिए गूगल प्ले स्टोर पे जाकर Pariksha Plus ऐप डाउनलोड कर लीजिए। नहीं जाना है तो इस डिस्क्रिप्शन में भी आपका गूगल प्ले स्टोर का जो लिंक है Pariksha Plus ऐप का, वो आपका लिंक से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। जो बच्चे पहले से डाउनलोडेड हैं वो बिल्कुल देर करो, तुरंत ही आप इसे जुड़ जाओ, क्योंकि इसकी फीस आगे भी बढ़ सकती है। तो अब इस सेशन में बस इतना ही। इसके अतिरिक्त यदि आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।